Hello फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल तैयारी जीत में। आज हम बात करने वाले हैं क्लास 10th और ट्वेल्थ के जो एग्ज़ाम होने वाले थे उन पर सरकार ने क्या प्रतिक्रिया दी है, वो एग्ज़ाम होंगे या फिर नहीं होंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक एवं शेयर करना ना भूलें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्या है हमारा आज का टॉपिक? तो आज का टॉपिक है फ्रेंड, टेंथ के जो पेपर होने थे और ट्वेल्थ क्लास के पेपर होने थे, टेंथ के होने थे हमारे तीस मार्च से, तीस अप्रैल से फ्रेंड, और वो एक मई से होने थे। तो उन पर जो सरकार ने प्रतिक्रिया दी है, आज बैठक हुई थी फ्रेंड, पाँच या छः बजे के करीबन पे यह बैठक ख़त्म कर दी गई थी। तो उसमें जो निर्णय लिया है कि टेंथ क्लास के जो पेपर होने वाले थे वो परमानेंटली ही, मतलब जो पूरी तरह से उन्हें रद्द कर दिया गया है। और ट्वेल्थ क्लास के जो एग्ज़ाम है, सीबीएसई बोर्ड है, तो उसको किस प्रकार से लें, उसको रद्द नहीं किया गया है, तो उस पर चर्चा चल रही है। तो पहले हम बात करते हैं टेंथ क्लास की और ट्वेल्थ क्लास का जो नोटिस आया था उस पर बात कर लेते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं। तो यहाँ पर जो दिखाया गया है फ्रेंड, तो क्या दिखाया गया है, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के बाद अब मध्य प्रदेश में बोर्ड परीक्षाएं स्थगित होने वाली हैं। राज्य ने, राज्य के जो स्कूली शिक्षा मंत्री थे इंदर पर, इंदर सिंह परमार ने इस बारे में जानकारी दी है। क्या जानकारी दी है? मध्य प्रदेश कक्षा 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षा क्रमशः तीस अप्रैल और एक मई से शुरू होने वाली थी, लेकिन अब ये तारीखें आगे बढ़ाई जाएंगी। इंदर सिंह परमार ने टाइम्स ऑफ इंडिया से कहा है कि तीस अप्रैल से एमपी बोर्ड एग्ज़ाम नहीं लिए जाएंगे। ठीक है फ्रेंड, ये इन्होंने कहा है। तो कब होंगे एग्ज़ाम, इसके बारे में क्या बताया है, तो कब होंगे एग्ज़ाम इसके बारे में देखते हैं आगे। मध्य प्रदेश के स्कूली शिक्षा मंत्री ने बताया कि राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण के मद्देनज़र रखते हुए सरकार यह फैसला ले रही है कि पंद्रह जून दो हज़ार इक्कीस तक क्लास एक से आठ तक के सभी स्कूल्स भी बंद कर दिए जाएंगे या कर दिए गए हैं। ठीक है फ्रेंड, कर दिए गए, पहले से ही बंद हैं। कक्षा दस और बारहवीं बोर्ड परीक्षाएं भी स्थगित की जा रही हैं। इन एग्ज़ाम्स की नई तिथियों की घोषणा अगले कुछ दिनों में कर दी जाएगी। तो ये यहाँ पर आपका टाइम्स ऑफ इंडिया के लिए इंटरव्यू दिया था शिक्षा मंत्री जो इंदर सिंह परमार जी हैं उनके द्वारा। तो इसमें क्या है फ्रेंड, तो यहाँ पर आज का जो निकल के आया है रिजल्ट, तो उसमें क्या है, आज जो बैठक हुई थी फ्रेंड, तो उसमें टेंथ वालों के लिए क्या कहा गया है, ट्वेल्थ वालों के लिए क्या कहा गया है, इसके बारे में पूरी डिटेल में जानकारी मैं दे रहा हूँ आपको अभी। तो क्या है, टेंथ वालों के लिए कहा है सरकार ने कि उनका पेपर जो होगा वो पूरी तरह से कैंसिल कर दिया गया है फ्रेंड। ठीक है, क्योंकि पेपर दस वालों के तो होने वाले हैं नहीं। अब रही बात ट्वेल्थ वालों की, और टेंथ वालों के लिए अब फ्रेंड अभी तक नोटिस जारी क्यों नहीं किया है सरकार ने ऑफिशियल वेबसाइट पे कि उनकी परीक्षाएँ स्थगित कर दी गई हैं। तो इसका एक कारण है फ्रेंड, इसका एक क्या दो तीन कारण हैं। तो पहले कारण सुनिए आप, क्या है पहला कारण इसका ये है कि सरकार ने जो जारी कर दिया है कि इनका जो पेपर होना है वो कैंसिल कर दिया गया है। तो कैंसिल करने के बाद फ्रेंड सरकार को सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों को आदेश देना पड़ता है। उसके बाद क्या है, फिर वो यहाँ पर आपकी शिक्षा विभाग है उसमें जाके आपको पूरा बनाएंगे मेंटेनेंस की जो पेपर हुए हैं अभी प्री बोर्ड परीक्षा, उसके आधार पर आपको परीक्षा के रिजल्ट दें या फिर अभी मतलब कोई ओपन बुक परीक्षा लें जिससे कि आपका रिजल्ट बन सके। तो क्या है फ्रेंड्स, इसमें क्या है, जैसे आपकी प्री बोर्ड परीक्षा हुई थी तो उसमें कुछ लोगों ने अटेंडेंस नहीं दी है, मतलब कि अनुपस्थित रहे हैं, तो उनको किस प्रकार से आप पास करेंगे। तो यही रणनीति बन रही है अभी तक। जब तक कि पूरी रणनीति नहीं बन जाती तब तक के लिए कोई ऑफिशियल नोटिस जारी नहीं कर पाएगी सरकार। इसलिए अभी नोटिस नहीं आया है आपका ऑफिशियल वेबसाइट पर, आप जाकर चेक कर सकते हैं M P B S E dot in dot N I C dot in. ठीक है friend, M P B S E आपको दिखाई दे रही होगी, इसी पर आप जाकर विजिट कर सकते हैं। तो इस पर कोई भी ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है कि दसवीं की परीक्षाएँ रद्द कर दी गई हैं। तो अभी क्यों नहीं आया है, क्योंकि रिजल्ट बनाने में अभी उनके लिए क्लियर नहीं है कि किस बेस पर बनाएं, प्री बोर्ड पर बनाएं, अर्धवार्षिक पर बनाएं। यदि हमने जो बना दिया रिजल्ट, अभी हमने यहाँ पर जनरल प्रमोशन दे दिया फ्रेंड, तो अगली बार यदि कोई छात्र है वो एमपी छोड़कर अगर किसी दूसरे राज्य में जाकर पढ़ाई करना चाहता है तो वहाँ जाकर वहाँ जाकर यह मान्यता रहेगी या नहीं रहेगी, या फिर उसे कैंसिल कर दिया जाएगा या एडमिशन नहीं दिया जाएगा। तो इसी पर सरकार पूरा विचार विमर्श कर रही है। जब तक कि पूरा फाइनल रिजल्ट नहीं आता है उसकी उनकी चर्चा का, तो तब तक वो इस पर नोटिस जारी नहीं करेगी। तो ये जो नोटिस जारी कब तक हो जाएगा इसके बारे में क्या जानकारी, तो इसके बारे में जानकारी फ्रेंड तीन तारीख तक लगभग आपका नोटिस पूरी तरह से जारी कर दिया जाएगा कि आपका रिजल्ट कब आएगा, किस बेस पर रिजल्ट बनाया जा रहा है सरकार के द्वारा। तब तक आपके लिए आपको धैर्य बनाए रखना है और अपनी पढ़ाई को जारी रखना है। कैंसिल हो गए हैं पेपर, ये तो ठीक है फ्रेंड। अब बात करते हैं ट्वेल्थ क्लास के ऊपर। तो ट्वेल्थ क्लास का क्या है, तो ट्वेल्थ क्लास फ्रेंड जो एग्ज़ाम होने वाला है वो कैंसिल नहीं कर रही है सरकार, किसी भी प्रकार से कैंसिल नहीं करेगी, क्योंकि जो ट्वेल्थ वाले क्लासों के जो नंबर होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और हर परीक्षा के लिए आगे काम में आते हैं। ठीक है, काम मतलब आप जानते ही हैं फ्रेंड। तो क्या है, जैसे अगर आपको इस किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेना है या फिर किसी कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद या फिर कोई आपको डिग्री करनी है, तो उनमें आपको ट्वेल्थ के ही मार्क्स देखे जाते हैं। तो इनको जनरल प्रमोशन मिलना बहुत मुश्किल है फ्रेंड। तो क्या करेगी सरकार, तो सरकार के पास सिर्फ दो ही ऑप्शन हैं, या तो वो इनका जनरल प्रमोशन करेगी या फिर ऑफलाइन पेपर लेगी या फिर ऑनलाइन पेपर लेगी। तो इन तीनों कंडीशनों में से सिर्फ सरकार के पास एक ही ऑप्शन बनता है, वो है आपका घर पे कॉपी देकर लिखवाने का, मतलब कि ओपन बुक जो एग्ज़ाम होने के चांसेस पूरे हैं फ्रेंड। क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि कोविड के जो मरीज़ बढ़ते जा रहे हैं, इससे बहुत गंभीर हो रही है समस्या। पहले कहाँ केस आते थे इतने, आज इतनी मौतें होने लगी हैं फ्रेंड। तो इसी को देखते हुए तो सरकार ऑफ ऑफलाइन एग्ज़ाम तो ले नहीं सकती है। तो अब बात रही ऑनलाइन एग्ज़ाम की, तो ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं ले सकती किस प्रकार से, क्योंकि सभी के पास लैपटॉप की व्यवस्था नहीं होती है। गांव में किसी के पास मोबाइल है या नहीं है तो वो कहाँ से इसका यूज़ करेगा, और कई लोगों को इसका यूज़ करना भी नहीं आता है, तो फ्रेंड कैसे वो पेपर दे सकता है। इस प्रकार से सरकार के पास दो ऑप्शन थे तो वो कैंसिल हो चुके हैं। ना तो ऑफलाइन ले सकता है वो एग्ज़ाम, ना ही ऑनलाइन। तो अब उसके पास एक ही स्कीम बचती है, वो है आपकी ओपन बुक एग्ज़ाम। तो ओपन बुक एग्ज़ाम क्या होती है, जिस प्रकार से आपके नाइन्थ और एलेवेंथ वालों के पेपर लिए गए हैं, घर से कॉपी और जो पेपर प्रदान कर दिए गए थे घर पर, वहाँ से घर से लिखकर उन्हें जमा करने थे अपने शिक्षा केंद्र पर। इसी प्रकार आपके भी पेपर लिए जाएंगे ट्वेल्थ वालों के। टेंथ वालों के परमानेंटली कैंसिल कर दिए गए हैं। इसके बारे में जल्द ही आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया जाएगा। यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।